दोस्तों Canon M50 Mark II mini series के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ये video आप कंप्लीट ज़रूर से देखना अगर आप लोग canon connect app का इस्तेमाल करते हो। ये app दोस्तों हम यूज़ करते हैं ताकि हम अपने camera से अपने laptop, कंप्यूटर या फिर अपने mobile phone के अंदर अपने जो photos और videos है उसको हम wirelessly भेज पाएँ। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक छोटी सी दिक्कत ये आती है कि हमारी जो photo होती है या फिर हमारी जो video होती है वो थोड़ी सी compress हो जाती है, जिसकी वजह से उसकी जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी कम हो जाती है। अब आज के इस video में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप canon connect app के अंदर एक सेटिंग कैसे कर सकते हो, जिसके बाद दोस्तों आपका जो photo या फिर video होगा वो compress बिल्कुल भी नहीं होगा, वही सेम क्वालिटी में आपका जो यहाँ पे photo या फिर video है वो transfer हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है transfer होने में, क्योंकि दोस्तों अगर वो जो photo और video है वो compress नहीं होगी तो उसकी जो फाइल साइज़ है वो थोड़ी सी बड़ी हो जाती है, जिस वजह से दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन बिल्कुल high quality में आपकी जो photo और video है वो transfer हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि किस तरह से हम अपने photo और video को high quality में कैसे transfer कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि अपना जो mobile phone है उसको दोस्तों यहाँ पे canon connect app की मदद से अपने camera के साथ यहाँ पे connect कर लेना है। अब connect करने के बाद दोस्तों आपको ओपन कर लेना है अपना canon connect app. अब इस app के अंदर दोस्तों आपको ओपन कर लेना है अपना wifi, और यहाँ पे दोस्तों अपने wifi के अंदर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको Canon M fifty Mark two या फिर जो भी camera आप यूज़ कर रहे हो वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों उसके ऊपर क्लिक करके आपको उस wifi को कर लेना है connect. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपली अपना जो camera connect app है गाइस उसको आपको यहाँ पे कर लेना है ओपन, और यहाँ पे दोस्तों आपको एक रीकनेक्ट का एक बटन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके आपको connect कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको इंपोर्ट photos के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरे पास एक photo पड़ा हुआ है, लेकिन मैं अगर इसको मैं डायरेक्टली यहाँ पे मैं इंपोर्ट करूँगा अपने phone के अंदर तो इसकी जो क्वालिटी है गाइस वो यहाँ पे हो जाएगी कम। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर कोने में एक सेटिंग का बटन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे जो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों पहला ऑप्शन जो है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जिस क्वालिटी में आप यहाँ पे photo को यहाँ पे transfer करना चाहते हो अपने phone के अंदर वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट when saving पे क्लिक कर रखा है। इससे होता क्या है कि जब भी मैं photo को सेलेक्ट करूँगा सेव करने के लिए तो हर बार ही मेरे से पूछेगा कि किस क्वालिटी में यहाँ पे मैं सेव करना चाहता हूँ। दोस्तों अगला ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे रॉ इमेज सेविंग फॉर्मेट का। दोस्तों यहाँ पे अगर आप रॉ इमेज को क्लिक करते हो दोस्तों उसको आपको रॉ इमेज में ही सेव करना चाहिए। तो यहाँ पे आपको रॉ के ऊपर क्लिक करके ओके के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों तीसरा जो यहाँ पे ऑप्शन है वो है मूवी सेविंग क्वालिटी। इसका मतलब जो आप video को रिकॉर्ड करोगे उसको आप कैसे यहाँ पे सेव कर पाओगे। दोस्तों इसको आप जल्दी से जल्दी ओरिजिनल कर लो ताकि आपका जो video है वो मस्त क्वालिटी में अपने phone के अंदर सेव हो जाए। अब आपको यहाँ पे कट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आप जो भी photo या फिर video को यहाँ पे इंपोर्ट करना चाहो उसके ऊपर क्लिक करके आप सिंपली यहाँ पे इंपोर्ट के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हो। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो हर बार मेरे से पूछता है कि किस क्वालिटी में आप यहाँ पे इस video को या फिर photo को सेव करना चाहते हो। तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप सिंपली ओके के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हो।
उसके बाद होगा क्या कि आपकी जो photo या फिर video है बिल्कुल high quality में आपके phone के अंदर सेव हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको नहीं पता है कि किस तरह से आप अपने mobile phone को या फिर laptop को अपने camera के साथ कैसे connect करते हैं, तो दोस्तों इसके ऊपर मैंने पहले ही एक video बना रखा है, वो video आप जाके चेकआउट कर सकते हो। आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप अपने camera को अपने mobile के साथ connect कर सकते हो। दोस्तों I hope आप सभी लोग को आज के जो video था ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप ऐसे काफ़ी सारे छोटे-छोटे हेल्पफुल videos को देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट video में।